अपने देश में जो भी शख्स जरा भी संगीत की तान खींचता है तो उसे तानसेन कह दिया करते हैं। तानसेन नाम गायक का प्रतीक बन गया है। तानसेन का असली नाम रामतनु पांडे था, लेकिन उनके बेहतरीन गायन ज्ञान के चलते ग्वालियर के राजा विक्रमजीत सिंह ने उनका नाम तानसेन रख दिया था। वह हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के एक महान ज्ञाता थे, जिन्हें सम्राट अकबर के नवरत्नों में भी गिना जाता है। इनका जन्म ग्वालियर ज़िले के बेहद ग्राम में सन 1506 में हुआ था। संगीत की शिक्षा लेने के बाद वह रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में शामिल हुए। सुरों की खान तानसेन की नगरी ग्वालियर के लिए कहावत प्रसिद्ध है कि यहाँ बच्चे रोते हैं तो सुर में और पत्थर लुढ़कते हैं तो ताल में। मुगल शासक अकबर ने तानसेन की ख्याति सुन राजा रामचंद्र से तानसेन को उन्हें अपना दरबारी बनाने की इच्छा ज़ाहिर की और फिर उन्हें अपने नवरत्नों में शामिल किया।